सब्सक्राइब कर दो हमाने यूट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बैल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हेल दोस्तो आज सब्सक्राइब का मायर आपकी यूट्यूब चैनल जीपीटेस बबस सवागत है तो दोस्तो जैसे कि आप सब्सक्राइब को पता ही कि आज दोपैर के अंदर चार या तीन बचे जो जो HRD मिनिस्टर है और जो सभी स्टेट के एज्यूकेशन मिनिस्टर है उनकी मिटिंग होने वाली है मिटिंग गाईज स्कूल डियोपनिंग को लेकर है और साथ में जो CBSE कलास 9 और 11 के एक्जाम है उनके उपर भी भात जीट होगी तो गाईज मिटिंग एक आज होगी और आज meeting होगी और कुछ state एटेट के Education Minister के साथ में कल meeting होगी तो guys आज और कल दोनो meeting होने वाली है क्या क्या meeting में बाक्षिट होने वाली है वो सब कुछ और HRD डिपार्टमेंट पर ही repent करता है वैसे guys HRD department पहले ही काफी time पहले ही कहा दिया था है कि हमें बच्चों के एज़ाम ओनलाइन लेने चाहिए लेकिन कई सारे स्टेट के एजुकेशन मिनिस्टर इसके अगेश्ट से इसलिए आज ही मीटिंग हो रही है और चांस है गाईज जो एजुकेशन मिनिस्टर चाहेगे वही सेंटर वर्क करेगी तो अब देखो क्या डिसीजन आता है लेकिन मैं आपको इतना कह सकता हूँ आपने इतना वेट की है तो लगता है आप सबी के फिवर का ही डिसीजन आएगा जनवरी के फर्स वीक के अंदर या फिर परसो 31 दिसंबर को या फिर फर्स जनवरी तक आपको बड़ा इंपोर्टेंट अनॉस्पर मिल जाएगी तो गाइज अगर कोई बड़ा अपडेट या भी बड़ी इंफोर्मिशन होगी आपके लाइक तो मैं जरूर वीडियो बना के बता दूँगा अब भी तक की कंडिशन को देखते हुए ज़्याज़ा चांसे है ओनलाइन एकजाम के लेकिन कुछ स्टेट के अंदर क्योंकि इंडिया काफी बड़ा है कहीं पर काफी नॉर्मल कंडिशन भी है जैसे साउथ के स्टेट से है तो आपर नॉर्मल कंडिशन है तो जापर नॉर्मल कंडिशन हम आपर मैं कुछ कहा नहीं सकता लेकिन जापर अभी हाला साइज नहीं है आपर आपर आनलाइन होने एक ज़्याज़ा चांसे है बाकी गाइज कंफर्म रिपोर्ट आपको जनवरी के फर्ट वीक में मिल जाएगी जैसे गाइज कोई कंफर्म इंफर्मिशन आती है मेरे पास मैं आपको वीडियो बनागे बता दूँगा कोई भी टैंसर मतलो सिरफ आपको दो तिन दिन वेट और करना है वेट करोगे आप सभी के लिए बहुत अच्छा डिसीजन आने वाल है दोस्तो इस वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगी जरूशे करना कोई भी कनफीजन इस वीडियो करना है तो उसे फिलिक कोंटेक्ट कर सकते हो तो दोस्तो इस वीडियो में तहीं आप है फिर में नेक्स वीडियो में तब तक आप से गर पेरो सेफ रहो